बहराईच के रिहुआ मनसूर गाउं का रहने वाला राम गूपाल मिस्रा की दुरगा प्रतिमा बिसर्जन के जुलूस के दौरान गोली मार कर हत्या कर दी गई थी अब उसकी पतनी का एक वीडियो सामने आया है राम गोपाल मिस्रा की पतनी रोली मिस्रा ने वीडियो जारी कर पुलिस प्रशासन पर गंभीर आरूप लगाए हैं रोली मिस्रा ने कहा है कि पुलिस ने हमें न्याय नहीं दिया है और वो लगातार उसकी अंदेखी कर रही है उसने कहा कि पुलिस ने आरूपियों को पकड़े जरूर हैं, लेकिन पैर में गोली मारी गई है, हमारे साथ इंसाफ नहीं हो रहा है, राम गुपाल मिस्रा की पत्नि ने कहा की हमें नयाए चाहिए, बता दे कि रविवार को शाम राम गुपाल मिस्रा दुर्गा प्रतिमा व उनी बवाल में बदल गई आरोप है कि इस दोरान छटों से पत्थर पेके जाने लगे जिससे विसरजन में भगदर मच गई इस बीच गुरी बारी हुई जिसमें राम गुपाल गंभी रूप से घायल हो गया उसे बहराइच मेडिकल कॉलेज लाया गया जहां उसने दम होने की बात कही थी परिवार ने लेकिन अब मुर्तक की पत्नी का चौकाने वाला बयान सामने आया है जिसमें पुलिस प्रशासन पर लापरवाही कारोप लगा रही है सुनवाते हैं कि मुर्तक की पत्नी ने क्या कुछ कहा है नमस्ते गाइस मैं नूली मिस्रा रांगोपाल की पत्नी जिनकी आज से चार दिन पहले हत्या हुई है हम नयाई मांग रहे हैं जो नयाई में मिलनी रही प्लिस प्रशासन हमें नहीं दिला रही है वो लोग घूस ले ली है उन्हें पपड़े तो जरूर है लेकिन उन्हें हमारा ने गया है हम लोगों को दिखा दिया गया है कि पैर पे गोली मारी गई है लेकिन इंसाफ हमारे साथ नहीं हो रहा है प्लिस प्रशासन हमारे साथ बहुत अन्याई कर रही है हमें इंसाफ ने दिला रही है और क्या ही कहा है प्लिस प्रशासन हमारा साथ नहीं दे रह तो हमारे पेज को लाइक करें आट मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरूसे के लिए बहुत धानिवाद। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रही हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और फेस्बुक पर देख रही हैं तो हमारे पेज को लाइक करें आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरूसे के लिए बहुत धनिवाद